कोरोना वाइरस, पिछले दो सालों तक कई लोग इसकी चपेट में आकर अपनी जान कमा बैठ है पर आज आई विश्व स्वास्त संगठन की रिपोर्ट के मताबिक कोविड की वज़ा से होने वाली मौतों का असल आकड़ा दुनिया के आधिकारिक आकड़े से करीब तीन गुना ज्यादा है और भारत को लेकर भी चौकाने वाले आकड़े सामने आए हैं तो वहीं दूसरी तरफ चीन में सरकार कोरोना के ओमिक्रॉन वेरियंट से कैसे निपट रही है इसकी भी चर्चा होगी आज कावस्टोरी में सबसे पहले बात आज जारी विश्व स्वास्त संगठन की रिपोर्ट की जिसके मुताबिक भारत में पिछले दो सालों में कोरोना की वज़ा से करीब 47 लाख मोते हुई हैं जो सरकारी आकड़ों से 10 गुना ज्यादा है हाला कि भारत सरकार ने वहो की इस रिपोर्ट का खंडन किया है देखिए वीवीसी समवादाता नायोमी ग्रिमली की ये रिपोर्ट कोविट से दुनिया भर में मची उत्हल पुधल के बीच जगा जगा शवो का अंतिम संसकार और जल्दबासी में उन्हें दफन करने के दृष्ष्य दुनिया भर में नजर आए लेकिन क्या कुछ देशों ने महमारी के दौरान हुई लोगों की मौत की गणना कम की लेकिन जब भर गया इदर ये भी भर गया हमारा 46 भर गया जमीन पर किया तो मैंने कमिशनर साब को रिक्वेस्ट किया World Health Organization ने International Experts के एक पैनल से ये गणना करने के लिए कहा कि दुनिया भर में महमारी से कितने लोगों की मौत हुई महमारी के पहले दो वर्षों में ये समझा गया कि दुनिया भर में लगभग 55 लाख लोग कोविट की वज़े से मारे गए लेकिन WHO को अब लगता है दुनिया के कुछ हिसों में अन्यमित टेस्टिंग, रिकॉर्ट को ठीक से ना रखना और लॉकडाउन के दौरान बिना कोविट की हुई मौतों को अगर मिलाया जाए तो कुल मिलाकर एक करोड़ पचास लाख से जादा लोग मारे गए यह एक ट्रैजडी है, यह आंकडा हैरान करने वाला है, हमें उन जिंदगियों का सम्मान करना है जिने हमने खो दिया है, और हमें पॉलिसी बनाने वालों को जवाब दे ठहराना है और यदि हमने ये गणना नहीं की तो हम अगली बार के लिए बहतर तरीके से तयार नहीं हो पाएंगे कुछ देश इस मामले में अलग नज़र आते हैं जैसे रूस जहां सरकारी आंकडों से साड़े तीन गुना जादा लोग मारे गए इसी तरह WHO का मानना है कि भारत में सरकारी आंकडों से 10 गुना जादा लोग मारे गए हाला कि भारत सरकार ऐसा नहीं मानती अफरीका में सुमालिय जैसे देशों में आंकड़े बहुत साफ नहीं है इसलिए एक्सपर्ट्स का मानना है कि वहां हुई मौतों का आंकड़ा अनश्चित है हमें बहतर डेटा कलेक्शन सिस्टम की फॉरण जरूरत है यह बहुत अपमान जनक है कि लोग पैदा होते हैं और मर जाते हैं और हमारे पास इसका कोई रिकॉर्ड नहीं होता हमें देशों में रेजिस्ट्रेशन सिस्टम पर वाकई ध्यान देने की जरूरत है ताकि हमें सही समय पर सटीक डेटा मिल सके WHO की ये रिपोर्ट इस बात की पुष्टी करती है कि अमेरिका, बृतन, स्पेइन और जर्मनी जैसे देशों में महमारी के दौरान दुनिया भर के ओसत से जादा मौते हुई जो याद दिलाता है कि धनी देशों के लिए भी महमारी से ने पटना आसान नहीं था नाउमी गुर्मले, BBC News कोरोना से हुई मौतों के बारे में WHO के दावे का भारत ने खंडन किया है भारत ने कहा है कि उसे अतिरिक्त मौतों के आकलन के लिए WHO के गंटी ये मौडल के इस्तिमाल पर सक्त आपत्ती है भारत का ये भी कहना है कि आँखड़े जुटाने के लिए WHO द्वारा इस्तिमाल तरीके और मौडल सवालों के घेरे में हैं और COVID से हुई मौतों के बारे में WHO के आंकड़ों और भारत सरकार द्वारा उनका खंडन इस बारे में जानकारों का क्या कहना है यही जानने के लिए BBC संबादाता जै शुकला ने महामारी रोग विशेशग्या डॉक्टर तनमे महापात्रा से बात की एक बात तो कोई कॉस्टें इनी इसके बारे में कि there are excess deaths लेकिन यह excess death कितना percentage है मतलब इसमें तीन चीज़े एक है कितना डेट हुआ है दूसरा है उस में कितना excess death है मतलब जो होना चाहिए था जो होता है यहाँ का date rate के हिसाब से उससे कितना ज़्यादा हुआ है तिसरा है जितना WHO का report में आ रहा है और जितना government का reported है उसका difference जो है वो क्यों है तो मुद्धा तीन है तो इसके पहला बात क्या है कि death जो है वो तो excess death हुआ ही है इसमें कोई question लेकिन यह excess death जो है यह कितना ज़्यादा हुआ है उसमें question में यह सारे factors हम जो discuss कर रहे हैं उसका रोल है confusing with comorbidities यानि कि दूसरा बिमारी के कारण death बोला गया जो कोविट के होना चाहिए था ऐसा problem है पहले जब कोविट हुआ था वो बताने तो उसके कारण भी था under reporting of asymptomatic या mild symptomatic cases या less severe cases वो भी था उसके बाद उसके अंडर जो date है वो तो under reporting भी हुआ है so it is a combination of all these errors इतने सारे जो सुराग है एक गलतियों को इस अंकड़े में के अंदर जाने का वो सारे उधर छुड़ा हुआ है लेकिन population science का data science का जो pattern है उसमें regression to mean बोलके कुछ रहता है जिसमें एक positive error और एक negative error एक दूसरे को कोरोना सा counterbalance करता है और इन्हें country like India जहां पर इतना ज़्यादा संसनी case कवरे चारों तरफ से निकल के आता है जब कहीं date या कुछ incidence हो जाता है उसमें एक मौत को इस तरफ से दबाना कि वो 10 times under reported होगा यह impossible there are errors in every data there are errors गलतियां कम करना data science का काम है गलतियां zero करना नमुम्किन है क्योंकिंगे गलतियां हो रहा है यह समझ में नहीं है so intentionally जान बुछ के करना ऐसा अगर process होता है तब जाके तुक सारे डेटा फाज लेकिन वैसा कोई process एक अंडरी वाइड तो नहीं चल सकता कभी कभी कहीं कहीं कुछ सारे मिलाके मेरा कहना है कि एक्सस डेट है टेट अंडर रिपोर्टिंग डेफिनिकली वा है उसका exact वैलू निकालने के लिए सर्विलेंस डेटा के सब ग्राउंड डेटा को जो एविलेबल डेटा है उसको रिपोर्टेट डेटा को मैच करवाना पड़ेगा और इस रिपोर्ट का मेथोडोलोजी को समझना पड़ेगा WHO की रिपोर्ट के आंकड़ों में COVID से हुई मौतों के साथ साथ वो मौते भी शामिल हैं जो इलाज ना मिल पाने के कारण हुई कोरोना के कारण हेल्थ सिस्टम पर जो असर पड़ा डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ पर जो अतिरिक दबा पड़ा उसके कारण कई दूसरी बिमारी से जूज रहे लोगों को समय पर ट्रीटमेंट नहीं पिल पाया जिससे ये मौते हुई भारत की बात तो हमने आपको बता दी रूस की अगर बात करें तो वहाँ दस लाग से ज्यादा मौते हुई जो आधिकारिक आंकड़ों का साड़े तीन कुना है इन अतरिक्त मौतों में से 84 फीसदी बाते दक्षिन पूर एशिया योरोप और अमेरिका में हुई और कुछ 68 फीसदी मौतें तो सिर्फ दुनिया के 10 देशों में हुई और इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया कि महिलाओं के मुकाबले पूरुशों की मौत ज्यादा हुई विश्व स्वास संगठन के प्रमुक डॉक्टर टेड रॉस ने इस डेटा के बारे में कहा कि ये डेटा कोरोना वाइरस के प्रभाव के साथ साथ इस और भी इशारा करता है कि देशों को एक टिकाव स्वास प्रणाली में निवेश करना कितना जरूरी है जो संकठ के समय जरूरी सिवाओं को जारी रख सके जिसमें एक मजबूत सूचना तंत्र भी शामिल है